जितनी भी horror stories मैंने इस चैनल पे आपको बताई हैं, उनके मुताबिक मैं हमेशा ये बात बोलता हूँ कि कोई भी चीज़ दुनिया की जो होती है वो खामखा आपको परेशान नहीं करती। मैक्सिमम टाइम्स हम यही देखते हैं कि जब हमसे कोई गलती हो जाती है या जानबूझ करके हम जिन, चुड़ैल, आत्मा या किसी भी ऐसी हॉन्टेड जगह पर जाते हैं तो उसी के चलते वो चीज़ें ट्रिगर हो जाती है और हमारे पीछे लग जाती है। लोग इस बात को अच्छे से समझते हैं, लेकिन फिर भी वो इन चीज़ों से बाज, इन हरकतों से बाज नहीं आते। आज की कहानी भी एक ऐसे ही लड़के के बारे में है जिसने सिर्फ अपना नुकसान यहाँ पे नहीं किया, उसने अपने माँ-बाप, अपने दोस्तों और खुद को भी यहाँ पे मौत के मुंह में धकेल दिया। और आज उसकी हालत ऐसी है कि चाह करके भी, सच्चाई जान करके भी कोई उसकी मदद नहीं कर सकता। तो ये कहानी है अभी के बारे में। कहानी क्या है ये मैं आपको पूरी की पूरी बता देता हूं। कहानी शुरू होती है एक मेंटल असाइलम से। मेंटल असाइलम में एक प्रशांत नाम का डॉक्टर काम किया करता था, बहुत सीनियर था वो। उन्हीं का एक जूनियर आता है जिसका नाम था विराज। विराज आता है और वो एक पेशेंट को देखता है जिसका नाम था अभी। अभी बहुत ही अजीब किस्म का लड़का था। अजीब इन the sense कैसे कि उसको आप दवाइयां दे दीजिए, सब कुछ आप उसके साथ कर लीजिए, वो लड़का किसी भी तरीके से सही नहीं होता था। मेंटल असाइलम में कैमरों और डॉक्टर्स की देखरेख के चलते वो एटलीस्ट अपनी जान लेने की कोशिश नहीं करता था। बाकी उस लड़के के अंदर सही होने के कोई सिम्टम्स नहीं थे। सारे पेशेंट्स जो होते थे वो वक्त के साथ साथ ठीक हो रहे थे, लेकिन विराज ये चीज देख रहा था कि अभी में कोई इंप्रूवमेंट नहीं। उसने प्रशांत से पूछा, सर एक बात बताइए, ये पेशेंट कौन है और ये इतना ठीक सा लड़का मुझे दिख रहा है, शक्ल सूरत से ठीक है, और लगातार ये असलम असलम क्यों चिल्लाता है, प्रतीक प्रतीक क्यों चिल्लाता है, कौन है प्रतीक असलम, मुझे आप बताइए सर, और इस लड़के का नाम क्या है? उसने कहा इसका नाम है अभी, और मैं अगर तुम्हें इसकी कहानी बताऊंगा तो विराज यकीन मानो तुम विश्वास नहीं करोगे। ये लड़का एक ऐसे चंगुल में, एक ऐसे चक्रव्यूह में फंसा हुआ है जिसके बारे में मैं सब जानता हूं, लेकिन मेरे हाथ खुद बंधे हुए हैं, और मैं ये सलाह तुम्हें भी दूंगा कि इस सच्चाई को जानने के बाद में तुम इसकी मदद करने की जुर्रत मत करना, नहीं तो मौत का तांडव तुम्हारे सर पे भी हो जाएगा। उसने कहा सर आप मुझे स्टोरी बताइए, आखिर इस लड़के अभी के साथ हुआ क्या? प्रशांत बोलना शुरू करते हैं। ये दो रूममेट्स थे, अभी और प्रतीक। ये दोनों एक हॉस्टल में रहा करते थे और वैसे ही जैसे लोग नॉर्मल बात करते हैं हॉस्टल के अंदर वही सब कुछ होता था। बॉयज हॉस्टल था, सब कुछ था।
अभी को एक लड़की पे क्रश था जिसका नाम था खुशी। खुशी को अपनी दिल की बात बताना बहुत दिनों से चाहता था, लेकिन वो कभी बता नहीं पाया। एक दिन ऐसे ही महफिल जमी, प्रतीक और अभी ये दोनों शाम में बैठे हुए थे और बात जब उठी तो उठते उठते प्रतीक ने ये बात बोल दी कि तू जो है वो इतना बड़ा फट्टू है कि तू अपने दिल की बात कभी खुशी को बता नहीं पाएगा। अभी भी इस बात से वाकिफ था। उसने इस चीज को इतनी सीरियसली ले लिया, उसने कहा मैं अपने दिल की बात कल खुशी को बता के रहूंगा, चाहे वो माने चाहे वो ना माने, लेकिन मुझे फट्टू मत बोल, मैं डरपोक नहीं हूं, इस बात को तू मान ले। उसने कहा ठीक है, अगर तू डरपोक नहीं है ना तो मेरा एक काम कर, तू प्रूव कर दे अपनी काबिलियत को, बता दे कि विक्रम बेताल में से विक्रम तू ही है, और सामने वाला जो घर है जिसकी कहानी इस कॉलेज का बच्चा बच्चा जानता है, वहां पे जा और कुछ पांच दस मिनट बिता के आ, वापस आ जा सही सलामत, और अगर तू आ गया तो मैं मान जाऊंगा कि तुझ में हिम्मत है। अभी जानता था उस घर के बारे में, प्रतीक भी, और उस कॉलेज का, उस कैंपस का, उस हॉस्टल का हर एक बच्चा कि वो घर जो है वो जीता जागता नर्क है। उस घर के अंदर कितनी आत्माओं का वास है ये भी किसी को नहीं पता था। बस इतना मालूम था कि उस घर के अंदर जाना नहीं है। कई लड़के कई लड़कियां उस घर के अंदर गए, गायब हो गए, नामो निशान नहीं मिला उनका। पुलिस वगैरह तक भी कार्रवाई करने को तैयार नहीं थी, कोई उस घर के अंदर जाने को तैयार नहीं था। ये शर्त जैसे ही अभी ने सुनी उसकी आंखें फट गई। उसने कहा देख प्रतीक, मैं ये नहीं करूंगा, अगर तू कुछ और कह दे तो मैं कर लूं। उसने कहा नहीं नहीं नहीं, खुशी को तो तू प्रपोज कर नहीं सकता, तुझे यही करना होगा। अभी उस हॉन्टेड हाउस की तरफ चल पड़ा। उसके पैर कांप रहे थे, लेकिन प्रतीक की दी हुई शर्त और खुशी को प्रपोज करने की इच्छा जो थी वो उसके मन के अंदर घर कर चुकी थी। वो कहीं से कहीं तक ये नहीं समझ पा रहा था कि उसकी जिंदगी में वो कल कभी आएगा ही नहीं जिस कल को वो खुशी से बात करने की बात कर रहा था। वो वहां पर गया और उस हॉन्टेड हाउस का जब उसने दरवाजा खोला, लिटरली उसको वैसे ही फील हुआ जैसा कि हम लोग फिल्मों वगैरह में देखते हैं। वही क्रैकिंग सी आवाज उस डोर में से आ रही थी। अंदर जब वो गया तो उसने यहां पर कुछ दो चार चमगादड़ों को देखा जो अचानक से उसके ऊपर हमला कर देते हैं। वो वहां से बाहर, बाकी उस घर के अंदर कुछ नहीं था। घर लगभग खाली था, जला हुआ घर था या उसको खाली कर रखा था, इस अंधेरे के अंदर ये भी पता नहीं चल रहा था। एक तस्वीर जरूर टंगी हुई थी। उस तस्वीर को जब उसने अपने मोबाइल की फ्लैशलाइट से देखा तो उस तस्वीर के अंदर पांच से सात लोग थे जिनके चेहरे जो थे वो उधर मौजूद नहीं थे। मौजूद इन the sense ऐसे, फोटो पूरी है, सर भी है वहां पे, लेकिन उन सरों को देख करके ऐसे लग रहा था कि उनको किसी ने ब्लर कर दिया, या फिर आप ये कह सकते हैं कि क्लियरली उनके चेहरे विजिबल नहीं थे। वो इधर उधर ही चलता रहा कि इतने में उसको अपने पीछे किसी चीज के गिरने की आवाज महसूस होती है। पीछे वो मुड़ता है तो पीछे एक गिलास था जो लुढ़कता हुआ उसके पैरों से आकर के टकरा के रुक गया। बाकी उस घर के अंदर कुछ नहीं था। स्टेयरकेस थी ऊपर जाने के लिए, वहां पे वो गया। दो रूम्स थे, दोनों रूम्स को खोल करके देखा। एक पियानो रखा था, एक चेयर थी और दूसरा रूम जो था वो लगभग खाली था, बस उसके अंदर एक बेड था। ऐसा नहीं कि अब पियानो बजना शुरू हो गया हो, ऐसा कुछ नहीं, या तस्वीर उल्टी हो गई हो, ऐसा कुछ नहीं था। सब कुछ एकदम नॉर्मल था। उस रात को थोड़ी बहुत बारिश होने की संभावना लग रही थी। जब वो उस पियानो वाले रूम में गया तो ऊपर उसने देखा जो सीलिंग है वो यहां से टूटी हुई है, शायद उसी के चलते वो चमगादड़ उस घर के अंदर आ गए थे। इक्का दुक्का बूंद जो थी वो उस पियानो पर भी गिर रही थी, इसके अलावा कुछ नहीं। थोड़ी देर वो वहां पे रुका और उसे लगा खामखा लोगों ने यहां पे हवा बना रखा है और ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन उसको एक बात याद थी कि इस हॉन्टेड हाउस के अंदर कुल मिलाकर के नौ लोग मुझसे पहले आ चुके हैं, लेकिन वो नौ के नौ लोग वापस कभी नहीं गए। उसे अब यह जानने की इच्छा हुई कि आखिर उन लोगों का क्या हुआ। नीचे वो उतरा, इधर उधर वो घूमा, उसको बहुत ही ज्यादा तेज किसी चीज के सड़ने की बदबू आई। उसने जैसे ही फ्लैश लाइट को जमीन पे मारा, उसको दिखाई दी यहां पर एक अधगली लाश। उसके ऊपर मक्खियां भिनभिना रही थी और उसका पूरा मांस जो था उसके अंदर यहां पे कीड़े पड़े हुए थे। इतना देखते ही वो वहां से भागा, बहुत तेज वो भागा। जैसे ही वो मुड़ करके गेट की तरफ जाने लगा, उसका पैर यहां पे दूसरी लाश से टकराया, जो लाश पहले यहां पर नहीं थी। टकरा करके वो गिरा, वो दोबारा उठा, गेट की तरफ जाने लगा कि पीछे से उसको एक आवाज सुनाई दी, सुनो, क्यों आए तुम यहां? बहुत बड़ी गलती कर दी, अब तुम्हारे ऊपर वो आत्माएं राज करेंगी, तुम्हें वो जीने नहीं देंगी, तुम यहां पर क्यों आए? अभी बहुत डरा हुआ था, न जाने उसके मन में क्या सूझी। उसने एक बार को गर्दन घुमा के पीछे देखा तो वही दो लाशें जिनसे वो टकरा के गिरा था वो उसके पीछे खड़ी हुई थी और वो शख्स जो थे वो बोल रहे थे। अभी चिल्लाया, बहुत तेज चिल्लाया और गेट से बाहर। बस यही उसके साथ हुआ। प्रतीक उसको खिड़की से देख भी नहीं रहा था। अभी जैसे ही बाहर आया उसने कहा, चलो इस हॉन्टेड हाउस से मैं जिंदा बच के बाहर निकल गया, अब कोई दिक्कत नहीं, जिनको मरना था मर गए। ये तो बात पक्की थी ही कि ये जगह हॉन्टेड है। मैं प्रतीक के सामने जाकर के बिल्कुल नॉर्मल बिहेव करूंगा, कुछ भी अजीब नहीं। वो प्रतीक के सामने गया। प्रतीक के पास जैसे ही वो गया उसने कहा, प्रतीक ये लड़का कौन है जो तेरे साथ खड़ा है? उसने कहा अरे ये, हाँ ये है मेरा दोस्त असलम, और असलम ये है अभी, हाथ मिलाओ एक दूसरे से। उन दोनों ने एक दूसरे से हाथ मिलाया। प्रतीक इस चीज को देखकर बहुत खुश हो रहा था कि चलो असलम से अभी की दोस्ती हो गई। लेकिन याद रखना, कहानी में बहुत बड़ा ट्विस्ट आने वाला है। थोड़ी देर तक उसने प्रतीक को सारी बात बताई और इधर बात को और ज्यादा बड़ा चढ़ा करके भी कि वहां पे भूतों से मेरी मुलाकात हुई, मैंने हनुमान चालीसा पढ़ दी, तू मानेगा नहीं, वहां पर ना सारा का सारा फर्नीचर अचानक से ना कांपने लग गया और मैंने देखा वो भूत उसी गेट से बाहर, और तू मानेगा नहीं, अब वो जगह जो है ना शायद हॉन्टेड नहीं है। तू तो जानता ही है मेरी शक्तियों को और तू जानता है हनुमान जी को, भाई हनुमान जी के नाम के सामने तो अच्छे अच्छे भूत कांपते हैं। मैं वहां पे घबराया नहीं और मैंने ऐसा कर दिया। अब देख, अब तो मानता है ना मैं खुशी के सामने यहां पर जाकर के अपने दिल की बात कहूंगा। प्रतीक ने कहा हाँ हाँ बिल्कुल सही। तो उसने अभी ने कहा असलम तुम्हारा रूम कौन सा है? असलम ने जवाब दिया यहां से तीन रूम छोड़ करके मेरा रूम है। यही सब बातें अभी और असलम के बीच में चल रही थी। खाने वाने की बात हुई, खाना वाना खाया उन लोगों ने और फिर वो लोग सो गए। अभी उस रात को जब सो रहा था उसको वापस से वही भयानक सपना आ रहा था और वही दो लोग जो उसको उधर हॉन्टेड हाउस में मिले थे और उसको इधर डरा रहे थे, उन्हीं का सपना उसे लगातार आ रहा था। वो जैसे ही उठा उसने अपने सामने असलम को देखा जो इधर मुस्कुरा रहा था। अभी ने असलम से पूछा यार तुम सोए नहीं अब तक? देखो प्रतीक भी सो चुका है और तुम सोए क्यों नहीं, तुम्हें क्या अपने रूम में जाना है? उसने कहा नहीं नहीं, मेरी प्रतीक से बात हो गई थी, उसने कहा था आज रात यहीं रुक जा। अक्सर मैं और प्रतीक बाहर ही मिलते हैं, मैं पहली बार ही रूम में आया हूं तो इसलिए तुम पहचान नहीं पा रहे हो। उसने कहा हाँ हाँ ये बात हो सकती है। थोड़ी देर तक उनकी दोबारा बात हुई और दोबारा अभी और असलम सोने चले गए। अभी के सोते हुए किसी ने पैर पकड़े और बहुत तेज उसको बिस्तर से यहां पे खींच दिया। उसकी आधी बॉडी बिस्तर के ऊपर और आधी बिस्तर के नीचे लटक गई। उसको यह समझ नहीं आ रहा था कि ये सब कुछ किसने किया। उसने प्रतीक को जगाया और कहा प्रतीक प्रतीक वो हॉन्टेड हाउस है ना, शायद यार वहां वहां से कुछ आत्मा यहाँ पे आ गई है। मैं मैं मैं, मैं तुझे बताऊं, देख मैंने कोई हनुमान चालीसा नहीं पढ़ी और मैं ना सब झूठ बोल रहा था, भाई भाई मुझे माफ कर दे। उसने कहा यार कोई आत्मा वात्मा नहीं है, कुछ नहीं है, चुपचाप सो जाना, आत्मा तुझे परेशान करेगी, मुझे परेशान नहीं करेगी, मुझसे डरती है क्या वो? उसने ये बात बोली, जिसके अंदर दम है मुझे परेशान करे। लेकिन प्रतीक को कोई यहां पे परेशान कर नहीं रहा था। उसने कहा अभी देख तू चुपचाप सो जा, तेरे मन का वहम है, और मैं जानता था कि तू जो हनुमान चालीसा वगैरह की बात कर रहा है ना, तेरे में इतना दम नहीं है, तेरी तो पैंट सबसे पहले गीली होगी, वो तो शुक्र मना कि तेरी पैंट गीली नहीं है, तो छोड़ दे इन बातों को, पुरानी बात हो गई, अब चुपचाप मुझे भी सोने दे, तू भी सो जा। अभी जब सोया उसने इधर प्रतीक की तरफ मुंह कर लिया। जब उसने प्रतीक की तरफ मुंह किया, उसने देखा असलम जो है वो प्रतीक की तरफ देख करके मुस्कुरा रहा है। अभी ने दोबारा असलम की तरफ देखा और इशारा किया, जैसे हाथों से हम इशारा करते हैं ना, क्या, इस तरीके से उसने इशारा किया। तो उसने कुछ नहीं कहा।
अभी ने यहां पे दोबारा से करवट ली और मुंह उसने दूसरी तरफ कर लिया। इस चीज के अंदर मुश्किल से मुश्किल एक सेकंड बीता होगा। जैसे ही उसने इधर करवट ली, अब उसे असलम दूसरी तरफ दिखने लगा। वो इधर बहुत ज्यादा डर गया। उसने प्रतीक को जगाया और उसने कहा, भाई वो असलम है ना, वो, वो ना पता नहीं क्या है यार, अभी तो यही था तेरे सामने, अभी वहां चला गया। प्रतीक ने कहा, एक बात बता, किस असलम की बात कर रहा है तू? अभी ने जैसे ये बात सुनी उसके पैरों तले जमीन खिसक गई। उसने कहा, असलम तेरा दोस्त, तू तो अभी बोल रहा था ना प्रतीक कि तेरा दोस्त है असलम। उसने कहा, मैं किसी असलम को नहीं जानता, यहां पे कोई असलम है ही नहीं। उसने कहा, तो वो सारी बातें तू कह रहा था कि असलम मेरा दोस्त है ये सब कुछ। उसने कहा, भाई मुझे मालूम था तू मेरी फिरकी ले रहा है, तो मैं भी तेरी फिरकी ले रहा था, मैं तो किसी असलम से मिला ही नहीं, इसलिए मैंने कह दिया हाँ ये असलम है, मैं इसको जानता हूं, क्योंकि मुझे तो कोई असलम दिखाई नहीं दिया। असलम ने मेरे से बात करी, दो चार घंटे से तू असलम असलम चिल्लाए जा रहा है, मेरे से बात करी उसने? नहीं करी ना, तेरे से क्यों बात करे जा रहा है? अगर रूम के अंदर तीन लोग हैं तो तीनों आपस में बात करेंगे, वो तेरे से क्यों बात कर रहा है? अभी को इस वक्त पे कुछ समझ नहीं आ रहा था। उसने प्रतीक को कहा कि वो रूम नंबर चार सौ तीन में रहता है, वहां पे जाकर हम देखते हैं। चार सौ तीन में वो गए तो चार सौ तीन वाले जो थे वो चुपचाप सो रहे थे, वो खुद कह रहे थे यहाँ पे कोई असलम नहीं है। ये सब बातें जैसे ही चल रही थी, इतने में अभी के कानों में एक आवाज पड़ती है, कोई असलम नहीं है, मैंने कहा था ना, उस जगह आकर के तुमने बहुत बड़ी भूल कर दी है, अभी तुम देखो कि तुम्हारा क्या हश्र होता है। अभी बहुत ज्यादा कांप रहा था और जमीन की तरफ देखते हुए बस अपनी आई बॉल्स को इधर से उधर कर रहा था और यही सोच रहा था कि उसके साथ ये सब हुआ क्या। वो पूरा हॉन्टेड हाउस, वो असलम, वो दोनों लोग, वो सब कुछ उसकी नजरों के सामने यहाँ घूम रहा था। इतने में प्रतीक ने उसके कंधे पे हाथ रखा और कहा, देख ये सब कुछ उस हॉन्टेड हाउस से शुरू हुआ है, हमें वहीं पर जाकर के इन सब चीजों की सच्चाई पता चलेगी। अभी ने कहा, तू बेवकूफ हो गया है क्या, ये तू कैसी बात कर रहा है, हम वहां पे नहीं जा सकते। प्रतीक ने कहा, मैं तो इन सब चीजों में बिल्कुल नहीं मानता और ये बात तू जानता है, ये सब लोग और तू भी सबके सब फट्टू हो जो इन सब हॉन्टेड हाउस, भूत प्रेत, चुड़ैलों जैसी चीजों में मानते हो। तू देख मैं उसका क्या हाल करता हूं। प्रतीक वहां गया और अभी भी अभी ने जाते ही हॉन्टेड हाउस के बाहर हाथ जोड़ लिया और कहा, मुझे माफ कर दीजिए, मैं गलती से आपके घर में आ गया था और मैं, मैं मैंने बहुत बड़ी भूल कर दी, अगली बार मैं ऐसा नहीं करूंगा, आप प्लीज जहां से आए हैं वहीं पर वापस चले जाइए। प्रतीक ने कहा, हाथ किसके सामने जोड़ रहा है, कौन है यहाँ पे, तू रुक मैं बताता हूं। उसने अपनी पैंट की जिप खोली और वहां पे उसने सूसू करनी शुरू कर दी। गेट के ऊपर उसने सूसू कर दी और चिल्लाने लगा, गंदी गंदी माँ बहन की गालियां देने लगा और कहने लगा, जिसमें हिम्मत है मुझसे बात करो, दूध पीते बच्चों को मत डराओ। उसने इतना ही बोला होगा, इतने में ही उसको किसी ने बहुत तेज धक्का मारा। दो कलाबाजी खाते हुए वो वापस जमीन पे मुंह के बल गिरा। वो जैसे ही खड़ा हुआ उसको अंदाजा नहीं हुआ कि ये सब कुछ उसके साथ क्या हुआ। वो अभी की तरफ देख रहा था, मानो जैसे वो अभी से इन सब सवालों के जवाब चाहता हो। एक सेकंड भी नहीं बीता होगा, उसके दोनों पैर किसी ने पकड़े और घसीटते हुए उसको हॉन्टेड हाउस के अंदर, और बाद में दरवाजा बंद। जैसे ही दरवाजा बंद, उसकी एक बहुत तेज चीख सुनाई दी और उसके बाद माहौल एकदम शांत, जैसे कोई यहां पर आया ही नहीं। अभी के सामने प्रतीक गायब हो चुका था और उसकी हिम्मत नहीं थी कि अब वो उस हॉन्टेड हाउस के अंदर जा सके। अगले दिन न जाने किस तरीके से प्रतीक की डेड बॉडी उस हॉन्टेड हाउस के बाहर मिली। पुलिस इन्वेस्टिगेशन वगैरह सब कुछ हुई और ये मालूम चला कि उस लड़के की डेथ हार्ट अटैक से हुई है। कोई उसके ऊपर जख्म वगैरह नहीं थे। थोड़ी बहुत पूछताछ अभी से और आसपास के लोगों से, और उसके बाद मामले को रफा दफा कर दिया गया, क्योंकि सब लोग ये बात जानते थे कि वो जगह हॉन्टेड है। अभी इस चीज को लेकर के बहुत ज्यादा शॉक्ड था। वो वापस अपने घर पे आ गया। उसके पेरेंट्स को भी सच्चाई पता चल गई थी और उन्होंने सोचा कोई बात नहीं, हमारा बेटा जो है ये बिल्कुल अब नॉर्मल वगैरह हो जाएगा, थोड़े दिनों का सदमा तो है ही। वो वहां पर अपने घर पे रुका और कुछ दो घंटे के बाद में यहां पर दोबारा से एक कॉल पुलिस के पास जाती है और पुलिस को कॉल करने वाला था खुद अभी। उसने कहा, मार दिया मैंने इनको, ये लोग मुझे पागल कह रहे थे, इनकी जुर्रत कैसे हुई मुझे पागल कहने की, मार दिया और अब अब मैं खुद को भी मार लूंगा। इतने में पुलिस वाले वहां पर आ गए। पता नहीं वो बाहर वगैरह ही पेट्रोलिंग कर रहे थे जो इतनी जल्दी आ गए, नहीं तो इंडिया में पुलिस वाले आते नहीं। वो बहुत जल्दी वहां पर आ गए और उन्होंने देखा एक चक्कू है, उसके पेरेंट्स दोनों वहां पे मरे हुए हैं, पागलों की तरह अभी यहाँ पर चिल्लाया जा रहा है और एकदम से वो रो भी रहा है, मम्मी मम्मी क्या हुआ, पापा क्या हुआ, एकदम से वो रो रहा है। फिर कह रहा है अच्छा ही तो हुआ मर गए, पागल कैसे कहा इन्होंने, मैं पागल दिखता हूं क्या। फिर वो पुलिस वालों की तरफ चक्कू लेकर के यहाँ भागने लगा, लेकिन काफी सारे लोग थे, उसको पकड़ लिया गया। डायग्नोसिस वगैरह उसकी सब कुछ हुई और तब जाकर ये मालूम चला कि ये लड़का अपना मेंटल बैलेंस खो चुका है, ये पूरी तरह से पागल हो चुका। और वो लगातार ये बात बोलता था कि मुझे ये सब कुछ करने के लिए असलम ने कहा है, असलम मुझे कहता है मार दो तो मैं मार देता हूं, वो मुझे कहेगा बख्श दो तो मैं बख्श दूंगा। अब असलम मुझे कह रहा है कि मैं अपनी गर्दन काट लूं। यार वो सब कुछ पॉसिबल तो नहीं था, उसके ऊपर चार्जेस वगैरह जो लगे सो लगे, लेकिन उसको मेंटल हॉस्पिटल में डाल दिया गया।
डॉक्टर प्रशांत ने विराज को पूरी कहानी बता दी और कहा ये थी इसकी कहानी। उसने कहा सर लेकिन आपने मुझे एक बात शुरुआत में कही थी कि मैं चाह कर के भी इसकी मदद नहीं कर सकता, इसके पीछे का क्या राज है जरा बताएंगे आप? उसने कहा दरअसल मेरी बहन जो थी वो भी इसी के कॉलेज में पढ़ती थी, न जाने वो कैसे उस जगह में चली गई थी और उसकी भी डेथ यहां पर हो चुकी थी। उसको तो मैं बचा पाया नहीं, लेकिन मैं यहां पर एक औरत को जानता था जिसको लोग माई के नाम से जानते थे। अब जैसे आप जानते होंगे माँ को माई भी बोलते हैं कई लोग, तो उसको माई के नाम से जानते थे। कहा जाता है कि वो औरत जो है वो इन सब चीज़ों से छुटकारा दिला सकती है। मैं उसका पता भी जानता हूं, ये भी जानता हूं कि वो मेरी मदद भी कर देगी, लेकिन मैं चाह करके भी वहां नहीं जा सकता। उसने कहा सर ऐसा क्यों? उसने कहा जब ये लड़का यहां पे आया था मैं वहां पर जाने को तैयार था, मुझे अपने कानों में एक आवाज सुनाई दी और उस आवाज ने मुझसे कहा जैसे ये है इसे रहने दे, अभी तो सिर्फ तेरा बच्चा गिरा है, तेरी बीवी और तू दोनों के दोनों लाख कोशिशें कर लो उस माई के पास नहीं जा पाओगे, और अगर गए तो उससे पहले तुम्हारी मौत पक्की है, सिर्फ तेरा बच्चा ही गिरा है। इतने में डॉक्टर प्रशांत ने कहा मेरे पास में कॉल आती है मेरी वाइफ की और वो कहती है कि उनका मिसकैरेज हो चुका है। कुछ यहाँ पर वो छह महीने की प्रेग्नेंट थी और मुझे ये पता चला कि अब वो कभी दोबारा माँ नहीं बन पाएगी। मैंने सिर्फ इसकी मदद करनी चाहिए थी और वो मैं चाह करके भी नहीं कर सकता। मेरे ऊपर खुद यहाँ पर मौत मंडरा रही है। बस खुशी इस बात की है कि उन आत्माओं ने इससे ज्यादा मेरा कोई नुकसान नहीं किया। इसीलिए विराज मैं तुम्हें भी ये सलाह दूंगा कि चाह करके भी इसकी मदद मत करना। ये पूरे दिन असलम असलम चिल्लाएगा, प्रतीक प्रतीक चिल्लाएगा, तुम्हें इसको देख करके थोड़ी दया भी आएगी, लेकिन अगर तुम इसकी मदद करना जाओगे तो यकीन मानो उस घर के अंदर जो भी एंटिटी मौजूद है वो तुम्हें बख्शेगी नहीं। वो कौन सी आत्माएं हैं, वो कौन सा परिवार है, जिन बसते हैं, छलावे बसते हैं, चुड़ैल डायन क्या बसता है वहां, किसी को नहीं पता, कोई जानना भी नहीं चाहता और तुम भी ना ही जानो तो अच्छा है। उसने दोबारा से विराज ने इधर अभी की तरफ देखा तो वो यही चिल्ला रहा था, असलम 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 मुझे माफ कर दो, मैं, मैं मेरा पीछा छोड़ दो, मैं मैं कभी किसी का बुरा नहीं करूंगा, मैं तुम्हारे घर कभी नहीं आऊंगा, बस यही सब बोल रहा था। फिर अचानक से चुपचाप बिल्कुल साइलेंट होकर वो बैठ गया, बहुत तेज तेज इधर हंसने लगा, रोने लगा। कुछ पंद्रह मिनट तक उसने ये सब कुछ किया और उसके बाद सो गया। ये सब कुछ डेली का रूटीन विराज के लिए बन चुका था। विराज ने उससे पूछा भी कि सर एक बात बताइए, आखिर उन आत्माओं ने इसको बख्शा क्यों?
डॉक्टर ने कहा इसका जवाब तो मेरे पास में भी नहीं है, क्योंकि जो भी उधर गया है उसकी मौत तो हुई ही है, ये कैसे बच गया ये मुझे नहीं पता, लेकिन ये जिंदगी भी क्या ही जिंदगी है जो मौत से भी ज्यादा बदतर हो। खुद देखो इसे, कोई दवा इसके ऊपर काम नहीं करती। और कमाल की बात यह है कि इन सब सच को जानने के बाद में भी ना तुम ना मैं इसकी कोई मदद कर सकते। इन बातों को कुछ दो साल अब बीत चुके हैं, आज तक भी अभी की हालत में कोई सुधार नहीं है, कोई उसको देखने के लिए नहीं आता, कोई रिलेटिव नहीं है उसका, और दिन पे दिन उसकी हालत बस कमज़ोर ही होती जा रही है। और अब देख करके बस ऐसा ही लगता है कि मुश्किल से मुश्किल एक या दो साल वो और जी पाएगा और इसके बाद शायद उसकी मौत हो ही जाएगी। तो यही थी पूरी की पूरी कहानी। आप मुझे बताइए आपको स्टोरी कैसी लगी, अच्छी लगी या बुरी लगी। इसी के साथ में अगर आपके पास में भी कोई ऐसा ही हॉरर और क्रीपी इंसिडेंट हो तो आप मेरे साथ शेयर कर सकते हैं मेरी जीमेल और इंस्टा आईडी पर। जीमेल आईडी ऊपर दिखाई दे रही होगी आपको और इंस्टा आईडी का लिंक डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मौजूद है। दोनों ही प्लेटफॉर्म्स में से जिस भी प्लेटफॉर्म पे आप कंफर्टेबल हो वहाँ पे जाकर के अपनी स्टोरी मेरे साथ साझा कर सकते हैं। तो आज की वीडियो के अंदर बस इतना ही था। अब जल्द मिलता हूँ एक अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।